हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग Class 10 का जो बोर्ड एग्जाम का 10 डेज टारगेट चल रहा है, यानी 10 दिनों में आप लोगों का जो सिलेबस कंप्लीट कराने का जो टारगेट है उसका आज डे 4 होने वाला है। इसके पहले भी डे 1, डे 2, डे 3 आप लोगों ने कंप्लीट कर लिया। चलिए इस टारगेट को हम देते हैं और मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि आज का जो टारगेट है वो मॉडल पेपर क्वेश्चन बैंक से लिया जाता है, ठीक है, और कोई भी बुक से नहीं है। क्वेश्चन बैंक कौन सा है जिसको jac ने 2023-24 में जारी किया था, जो पीडीएफ था। यदि आप लोगों ने उसको डाउनलोड नहीं किया तो आप हमारे वेबसाइट पे jacpur लिखोगे गूगल पे, वहाँ पे सर्च करोगे, मेरा वेबसाइट आएगा, वहाँ पे जा करके वहाँ से आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे आते हैं, सबसे पहले हम लोग हिंदी पे आते हैं। हिंदी में आपको अध्याय 4 ऑब्जेक्टिव पेज नंबर 14 और 15 में ऑब्जेक्टिव होगा, उसको सारा का सारा कंप्लीट कर लीजिएगा, ठीक है। सब्जेक्टिव की बात करें तो पेज नंबर 15 में क्वेश्चन नंबर 1, 3 और कुछ अब पेज नंबर 16 में क्वेश्चन नंबर 4, ठीक है, इसको कंप्लीट करना है। उसके बाद आना है आपको पेज नंबर 17 में। पेज नंबर 17 में एक क्वेश्चन होगा जो काफ़ी बड़ा होगा। ये प्रश्न बड़ा है किंतु इनको याद कर लेने से आप कई प्रश्नों का उत्तर दे देंगे। यानी अगर इस वाले प्रश्न को अगर आप याद कर लेते हो, एक लेख की तरह है, बहुत बड़ा है पार्ट के बारे में, तो उसके बाद इसके अलावा अगर कोई भी क्वेश्चन आएगा ना तो वहाँ से आप बना करके एग्जाम में अच्छे से लिख सकते हो। तो ये क्वेश्चन को आप कर लेना, ठीक है। आते हैं इंग्लिश पे। इंग्लिश में क्या करना है, ये tiger in the zoo chapter निकालना है, इसका ऑब्जेक्टिव ऑल कर लीजिएगा, लगभग 15 को होगा, ठीक है। उसके बाद सब्जेक्टिव की बात करें तो पेज नंबर 14 पे जाना है आपको, क्वेश्चन नंबर 2, 4 और 5 में आपको कंप्लीट करना है। एक पैराग्राफ याद करना है इंडिपेंडेंस डे पे, ठीक है, ये सब आपको आज ही करना है। क्वेश्चन, अ, साइंस पे आते हैं। साइंस में चैप्टर नंबर 4 कार्बन और इसके यौगिक, ऑल ऑब्जेक्टिव कंप्लीट करना है, पेज नंबर 19 पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद बात करेंगे पेज नंबर 20 पे, सब्जेक्टिव में क्वेश्चन नंबर 3, 4, 5, 6, 22 में जाओगे तो 15, 18 और 19, 24 में क्वेश्चन नंबर 1 और 25 में क्वेश्चन नंबर 6, ठीक है। 24 पेज नंबर है उसका क्वेश्चन नंबर 1, 25 पेज नंबर है उसका क्वेश्चन नंबर 6, ठीक है। चलिए एसएसटी की अगर हम बात करेंगे तो एसएसटी में भूगोल, संसाधन और विकास, वन एवं वन्य जीव संसाधन, दो चैप्टर आपको करना है, ठीक है। तो दोनों में, अ, का ऑब्जेक्टिव ऑल कर लीजिएगा, ये सब आपका मॉडल पेपर में, मॉडल सॉरी मॉडल नहीं, क्वेश्चन बैंक में है, ठीक है। उसके बाद कुछ क्वेश्चन है जो आपके क्वेश्चन बैंक में नहीं था, ठीक है। तो ये सब सारा आंसर जो है आप लोग जो है, अ, अपने नोट्स से, जो नोट्स आपके कोचिंग वाले लोग प्रोवाइड करवाते हैं वहाँ से कर लेना। अगर जिसके पास नहीं होगा तो हम ना अपने व्हाट्सअप, देखिए ध्यान दीजिएगा, व्हाट्सअप ग्रुप में नहीं, व्हाट्सअप चैनल होता है, ठीक है। व्हाट्सअप चैनल पे मैं इसको डाल देता हूँ, वहाँ से कहीं नहीं जाएगा, ठीक है, क्योंकि सभी लोगों के पास टेलीग्राम नहीं होता है। तो आप लोग व्हाट्सअप चैनल को ज्वाइन करो, ठीक है। चैनल का लिंक हम टेलीग्राम पे भी डाल देते हैं, मेरे वेबसाइट पे भी होगा, वहाँ नहीं है तो हम ग्रुप में डाल देंगे, ठीक है। तो वहाँ से आप लोग चैनल का लिंक से चैनल को ज्वाइन कर लेना, चैनल में हम इसका आंसर डाल देंगे, ठीक है, वहाँ से आप लोग ले लेना। कौन कौन से क्वेश्चन है कि पहाड़ी क्षेत्रों में मृदा अपरदन की रोकथाम के लिए क्या कदम उठाने चाहिए, ये 2010, 11, 13, 15 और 18 में पूछा गया है। उसके बाद है हमारा प्रौद्योगिक और आर्थिक विकास के कारण संसाधनों का अधिक उपयोग कैसे हुआ है, ये 2009 में, 10 में, 12 में, 14 में और 16 में पूछा गया है।
उसके बाद है आपका साम्यता के आधार पर संसाधन का वर्गीकरण करें, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको देख लीजिएगा। पेज नंबर अगर हम बात करें थर्टी नाइन पे तो question number one two three four nine twelve और थर्टीन, ठीक है। पेज नंबर अगर हम चालीस की बात करें तो लघु प्रश्न में क्वेश्चन नंबर दो, चार, पाँच और सात को करना है। चलिए गणित की बात करेंगे तो गणित में आप लोगों को क्या करना है, गणित में पाठ तीन और पाठ चार दो चैप्टर को कंप्लीट करना है। पाठ तीन में है दो चर वाले रैखिक समीकरण और चार में है द्विघात समीकरण, ठीक है। दोनों का आप लोगों को ऑल ऑब्जेक्टिव को कंप्लीट करना है, कहाँ से, क्वेश्चन बैंक से। उसके बाद अगर हम सब्जेक्टिव की बात करें तो पेज नंबर सात और आठ में आपको क्वेश्चन नंबर बारह, चौदह, पंद्रह और सोलह को करना है। पेज नंबर नौ में आपको अठारह, उन्नीस और बीस को कंप्लीट करना है। पेज नंबर ग्यारह में ग्यारह, बारह, तेरह, पंद्रह, सोलह और सत्रह नंबर सवाल को कंप्लीट करना है। तो ये था आज का टारगेट। उम्मीद करते हैं आप लोगों को पसंद आया होगा और आप लोगों ने टारगेट को अचीव करने की हिम्मत भी दिखाई होगी। तो जो लोग टारगेट को अचीव करें प्लीज़ कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में। Thank you.